खोदा गाओं में खेत की रखवाली कर रहे युवक के पैर में लगी गोली जाच में जुटी पुलिस शिवपुरी जुले के बैरार थाना शीतर के खोदा गाओं में खेत पर रखवाली कर रहे युवक के पैर में गोली लगने का मामला सामने आया है गायल युवक को परिजनों द्वारा इलाज के लिए पहले शिवपुरी के जुला स्पताल में कराया गया भरती जहां से उसे ग्वालिय रिफर कर दिया गया युवक की रिपोर्ट पर इस केस दर्शकर पुलिस ने जान शुरू कर दिये हाला कि बैरार थाना प्रभारी ट्रियाई नवीन ग्यादव ने गोली बारी की घटना से इंकार किया है उनका कहना है कि मेडिकल लिपोर्ट के बाद ही इस पस्ट होगा कि युवक को गोली लगी थी अत्वा क्या है पूरा मामला सरसो की जाल में चिपकर मारी गोली खोदा निवासी विक्रम ड्रावत उम्र तेस वर्षी नहीं बताया कि वह अपने चचेरे भाई संतोष रावत उम्र अठार वर्षी के साथ बीती रात खेत पर बोर्वेल की मोटर को बंद करने गया हुआ था उसी दुरान अधेरे में खेत में खडी सरसो से तेश धमाकी की आवास आई विक्रम को लगा कि किसी ने पटाके को चलाया लेकिन देखा तो उसके चचेरे भाई संतोष के पैर से खून बह रहा था संतोष के पैर में बंदूग की गोली के छड़े लगे थे जिसके बाद घटना की शिकायत बैरार थाने में दर्च कराई गई गोली लगने के बाद घायल हुए संतोष को जिला स्पताल में भरती कराया गया जहां से संतोष को गौलियर रिफर कर दिया गया है बैराड से संबादाता धर्मेंदर शर्मा की खास रिपोर्ट और फ्रैदी के मेडिकल कराया गया है अधरिमकार भाई देखिया इसी विविश्णा में लिया गया है क्या निकलता है उसके के